आज की रेसिपी है Orange Jam. मैंने हाफ़ के जी ऑरेंजेस लिए हैं, उसे वॉश कर लेंगे, फिर उसे छील लेंगे, फिर उसे ऐसे अलग-अलग कर लेंगे। एक नाइफ़ लेंगे और उसके हेल्प से ऐसे बीच से काटेंगे। ऑरेंजेस के पल्प को अलग रखेंगे और सीड और छिलके को डिस्कार्ड कर देंगे। हम घर में किसी भी फ्रूट का जैम ईज़िली बना सकते हैं, जो भी सीज़न में फ्रूट अवेलेबल हो। उसे एक ग्लास कंटेनर में रखेंगे, वो साल भर तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। और जो सीज़न के फ्रूट होते हैं उनके जैम और जेली बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होते हैं। मैंने चार ऑरेंजेस लिए थे, दो का मैंने पल्प निकाल लिया है और दो का जूस निकाल लिया है। आप चाहें तो सिर्फ पल्प का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक पैन या फिर एक कढ़ाई को गरम करेंगे, उसमें पल्प डालेंगे, वन फोर्थ कप वाटर और जूस डालेंगे, थोड़ा सा लेमन जूस डालेंगे जिससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। मैं वन फोर्थ कप शुगर डाल रही हूँ। ये डिपेंड करता है कि ऑरेंज कितने शार या स्वीट है। इसे मीडियम फ्लेम पर बीच-बीच में चलाते हुए आठ से दस मिनट तक पकाएंगे। जब जैम पक जाता है तो उसे गर्मा-गर्म ही ग्लास कंटेनर में डाला जाता है, बट वो ग्लास जार जैम के स्टोर करने के लिए स्पेशली बनाए जाते हैं। पर हम नॉर्मल ग्लास जार में भी जैम को दो तीन महीने तक रख के फ्रिज में फिर उसे रखेंगे और हम उसे स्टोर कर सकते हैं। जैम की कंसिस्टेंसी अब बिल्कुल ठीक है, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ा हो जाएगा। इसकी लाइफ को बढ़ाने के लिए हम इसमें एक चम्मच लेमन जूस या फिर विनेगर डालेंगे, उससे इसके सारे टेस्ट बैलेंस होंगे और इसकी लाइफ भी बढ़ जाएगी। विनेगर या लेमन जूस डालने के बाद एक मिनट तक और कुक करेंगे, फिर हम गैस को बंद कर देंगे। इस जैम का टेस्ट वाकई बहुत लाजवाब है। मेरे बच्चे इसे बहुत पसंद से खाते हैं। और हमेशा की तरह गैस बंद करने से पहले आप इसे एक बार टेस्ट कर लें। अगर आपको ऐसा लगे कि कम मीठा है तो आप इसमें शुगर और डाल सकते हैं। अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। Thank you.